Hello good morning friends, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं हरबीर सिंह, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो मॉर्निंग न्यूज़ में मैं आज आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट खबरें बताने वाला हूं। हालांकि Dsssb के काफ़ी रिजल्ट अपडेट हो रहे हैं धीरे धीरे, काफ़ी फ्रेंड्स के क्वेश्चन आ रहे हैं कि रिजल्ट कब तक आएंगे, तो धीरे धीरे रिजल्ट आ रहे हैं। इसके बाद काफ़ी ऐसे क्वेश्चन थे मेरे पास, मुझसे क्वेश्चन किए जा रहे हैं, तो मैं पब्लिक में एक बार जवाब देना चाहता हूं उनका, क्योंकि मैं ऐसा नहीं कि मैं छुपने वालों में से हूं। तो क्वेश्चन ये आ रहा है कि पहले तो आप रिजल्ट के लिए घूम रहे थे कि रिजल्ट आ जाए, इसके बाद अब आप कैंसिल के पक्ष में हैं। तो सबसे पहले तो मैं बता देना चाहता हूं, आप मेरी ए टू जेड वीडियो देखें, मैं किसी कैंसिल के पक्ष में नहीं हूं और ना मेरे कहने से कोई भी एग्जाम कैंसिल हो जाएगा। इवन पहले आपको पता हो, केजरीवाल जी के पास गए थे पहले कैंडिडेट्स, जब सन्नी शौकीन का मैटर था कुछ, उस टाइम भी केजरीवाल जी ने जो एग्जाम कैंसिल कराया तो बहुत टाइम के बाद हुआ था। तो ऐसा नहीं है कि मैं कोई ऐसे सीएम से भी बड़ा हूं कि मैं एग्जाम कैंसिल करा दूंगा, ना मैं उसके पक्ष में हूं। मैं पक्ष में हूं कि कैंडिडेट्स को जस्टिस मिले। इसके बाद रही बात एग्जाम डेट निकलवाने की या रिजल्ट के लिए घूमने की, धरना देने की, तो सबसे पहले बता देता हूं वो चीजें जरूरी थी। मुझे ये नहीं पता था कि Dsssb ऐसा कुछ करने वाला है। मैं पहले भी पक्ष में था कि 30 वाले कैंडिडेट्स को कम से कम 8 से 10 नंबर मिलने चाहिए एक्स्ट्रा, और मिलते तो शायद ये कंट्रोवर्सी पैदा नहीं होती। इसके बाद काफी बोल रहे हैं कि पहले आप धैर्य के साथ थे, अब आप उसके साथ हैं। नहीं, अगर आप जानते हो, क्योंकि काफी ऐसा होता है लोगों को कुछ पता नहीं होता, उनको क्या है कि जो बात तो अब उनके मन में आई बोल दी। धैर्य जी हैं, वो बहुत अच्छे इंसान हैं, उनसे पहले भी उसी तरह था मैं, एक अच्छे मित्र भी हैं और अभी भी ऐसे हैं। और इवन वो खुद नॉर्मलाइजेशन के खिलाफ नहीं है। अगर दोबारा नॉर्मलाइजेशन होता है तो वो खुद इस चीज के पक्ष में है, और सबसे पहले आप उनसे पूछ के देखो। और हम भी नॉर्मलाइजेशन के पक्ष में हैं, हम कैंसिल के पक्ष में नहीं है।
तो बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि ऐसा है, वो पहले इसकी उनकी साइड थे, हम आज भी उनकी साइड है, धैर्य जी के पहले भी थे और बाद में भी रहेंगे, क्योंकि वो सही के साथ हैं। और जो सही के साथ है, जो आज नॉर्मलाइजेशन के लिए हमारी लड़ाई में साथ देगा, हम उनके साथ भी हैं, चाहे वो कोई भी कैंडिडेट्स हो, कोई भी हो, हम उनके साथ हैं। और रही बात रिजल्ट की, रिजल्ट आ चुका है और रिजल्ट है वो भी धीरे धीरे आने वाले हैं, डीओई वाले भी आने वाले हैं। नॉर्मलाइजेशन में हम चाहते कि रिवाइज्ड रिजल्ट आए, जिससे काफ़ी ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो रह गए हैं, 115 नंबर लेने के बाद भी, 117 नंबर लेने के बाद भी वो रिजल्ट में मतलब सिलेक्टेड नहीं है। तो ऐसे कैंडिडेट्स के लिए हम फाइट कर रहे हैं और मैं ये समझता हूं कि वो गलत नहीं है। और रही बात चैनल की, कुछ बोल रहे थे कि आप चैनल से मतलब गलत न्यूज़ फैला रहे हैं, नहीं, मैं पहले भी सच्चाई के साथ था, आज भी सच्चाई के साथ हूं। और चैनल कोई इतनी बड़ी बात नहीं है कि मैं इससे बहुत बड़ा आदमी बन रहा हूं, नहीं। अगर इस चैनल से एक बंदे का भी भला हो गया तो मैं समझूंगा कि इस चैनल का टारगेट पूरा हो गया। मैं खुद को भाग्यशाली समझूंगा अगर एक बच्चे का भी इससे भला हो गया। तो बात यह नहीं है कि मैं लाइक्स डिसलाइक के लिए कुछ कर रहा हूं, नहीं। आप समझ रहे होंगे कितने लोग मेरे विपक्ष में भी हैं। अब अगर मैं होता तो शायद उस टाइप का बंदा होता कि लाइक के लिए काम कर रहा है, तो हो सकता है कि मैं ऐसी न्यूज़ देता, चटपटी न्यूज़, या मतलब जो न्यूज़ आपके पक्ष में हो। क्योंकि होता क्या है, अगर आप सच्चाई के लिए लड़ रहे हैं तो बहुत लोग आपके विपक्ष में हो जाएंगे, और ये चीज़ें मैं अभी देख भी रहा हूं। तो साथियों, good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।